Hello students, welcome to CASS Classes. I am your teacher Vipin Chauhan. तो बच्चों आज की जो अपनी वीडियो होगी वो डेडिकेटेड होगी to all the aspirants of Indian Air Force और इंडियन नेवी। बच्चों एग्जाम आपके आ रहे हैं टेंथ जनवरी और इलेवन जनवरी से, ग्रुप डिस्कशन के एग्जाम्स हैं। जो भी बच्चा अपना एयरफोर्स का क्वालिफाई करके एग्जाम बैठा है और ग्रुप डिस्कशन की तैयारी कर रहा है, then this is the video for you. आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। मैं आज आपको बताऊंगा कि आपका जो ग्रुप डिस्कशन होगा वो कैसे होगा, कैसे आप ग्रुप डिस्कशन को अपने आप को प्रिपेयर करके जाइए। और वो ग्रुप डिस्कशन है, सुना है आप लोग बोलते हो कि सर ग्रुप डिस्कशन में हमारी इंग्लिश बहुत कमज़ोर है, कैसे हम इंग्लिश को टैकल करें। तो बच्चों बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, मैं आज से आपको ग्रुप डिस्कशन की क्लासेस दूंगा। हर एक टॉपिक मैं आपको कराऊंगा, उस टॉपिक को बोलते कैसे हैं वो मैं आपको बताऊंगा। स्टूडेंट समझ रहे हैं मेरी बात? तो बच्चों आपका एग्जाम बिल्कुल दस पंद्रह दिन के अंदर आ रहा है, तो जल्दी से जल्दी आप जुड़िए CASS Classes चैनल के साथ और आके हमारी वीडियो को देखो। अच्छा लगती है तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना। ग्रुप डिस्कशन जो आपका स्टार्ट हो रहा है वो ग्यारह जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो कोई भी एस्पिरेंट जो ग्रुप डिस्कशन की तैयारी करना चाहता है एयरफोर्स और नेवी की, वो आप सीधा हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। कैसे आप ग्रुप डिस्कशन में, कैसे आप अपने जो ऑफिसर होंगे, रिक्रूटर ऑफिसर, उनको इंप्रेस करेंगे। स्टूडेंट्स मेरी बात सुनना, क्या होता है सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि वहां पे आपको करना क्या है। ग्रुप डिस्कशन के अंदर सबसे पहले हमें एक Introduction देना होगा। हमारा Introduction होगा थर्टी सेकेंड्स का, ठीक है। उसमें अडेप्टेबिलिटी टेस्ट होते हैं। अडेप्टेबिलिटी वन टेस्ट के अंदर आपको क्या करना होगा, आपको अपना Introduction देना होगा। आपको एक पैसेज मिलेगा that you have to read for five minutes. पाँच मिनट तक आपको अपना पैसेज पढ़ना है। उस पैसेज पढ़ने के बाद आपको उस पैसेज से आपने क्या कंटेंट निकाला है, आपके क्या ओपिनियंस हैं, आपके क्या कॉन्सेप्शंस हैं, वो आपको ऑफिसर, रिक्रूटर ऑफिसर के सामने रखने होंगे। बारह से पंद्रह स्टूडेंट्स आपके सामने बैठे रहेंगे, बारह से पंद्रह कैंडिडेट्स रहेंगे, उसके सामने आपको अपना Introduction देना है। तो आप सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूं कि एयरफोर्स जीडी जो ग्रुप डिस्कशन की क्लासेस होंगी उसमें आप लोग कैसे सबसे पहले Introduction प्रिपेयर करेंगे। सुनिए मेरी बात, ठीक है। Introduction, Introduction का टाइम हालांकि लिखा हुआ है कि that you have to introduce yourself for three minutes, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। Introduction आपको जितना छोटा हो सके उतना छोटा रखना है। You just have to introduce yourself for thirty seconds. आपको थर्टी सेकेंड्स के लिए अपने आप को इंट्रोड्यूस करना होगा। ओके, तो बच्चों मैं आप लोगों को बताता हूँ कि सबसे पहले इंट्रोड्यूस कैसे करें अपने आप को। मेरी बात सुनना। आपने जैसे स्टार्ट किया, hello everyone, I am Vipin Chauhan, जैसे मैं अपने बात बता रहा हूँ आपको, स्टार्ट किया, ठीक है। आपका जो नाम है वो तो आपको बताना ही पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। Introduction में you have first of all you have to tell them what is your name.
उसके बाद आप क्या करेंगे, सिर्फ 30 सेकेंड क्योंकि हमें बोलना है, तो मैं चाहता हूं कि आप उसके अंदर इंपॉर्टेंट वोकैब्स यूज करें, इंपॉर्टेंट वोकेबुलरी यूज करें आपके अपने इंट्रोडक्शन के अंदर। देखिए, अगर आप बोलते हैं कि my father is a farmer, my mother is a house maker या my father is a shopkeeper, ये बातें वो नहीं सुनना चाहते आपसे। वो चाहते हैं कि आप कुछ ऐसा बोलो जिससे वो इंप्रेस हो जाएं। तो बच्चों, जो भी मैं इंट्रोडक्शन आपको करा रहा हूं, उस इंट्रोडक्शन को सुनना, उस इंट्रोडक्शन को वैसे ही बोलना। बोलने का तरीका क्या होना चाहिए, how should your hands movement कैसी होनी चाहिए, ये सब आपको मैं इस क्लासेस के अंदर बताऊंगा। तो ग्रुप डिस्कशन के लिए बच्चों प्रिपेयर रहो आप। आप बस कुछ मत करना, आप जितने भी मैं आपको 10 से 12 वीडियो जिन 10-12 दिनों के अंदर देता हूं, उन सबको देख के जाना। हर टॉपिक का कंटेंट मैं आपको बताऊंगा कि मॉब लिंचिंग के बारे में आपको क्या बोलना है, कोरोना पेंडेमिक के बारे में आपको क्या बोलना है, फार्मर्स प्रोटेस्ट जो भी चल रहा है, farmers bill, the agriculture reform bill 2020, उसके बारे में आपको क्या बोलना है, ठीक है। ठीक है, चाइना ट्रेडिंग बैन के बारे में आपको क्या बोलना है, लिकर को ऑनलाइन कर दिया गया है, लिकर मतलब दारू शराब, उसके बारे में आपको क्या बोलना है। तो स्टूडेंट्स फॉलो करो CASS Classes को, और मैं बिल्कुल श्योरिटी दे, देता हूं आपको कि आप ग्रुप डिस्कशन के अंदर डेफिनेटली सक्सेस होके आएंगे। आपके पास एक चांस है, आपने एग्जाम क्लियर किया हुआ है, तो आप लोग बिल्कुल भी इसको लाइटली मत लो। जैसा मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जैसा मैं आपको बोलने बोलवाना चाह रहा हूं, वैसा ही आप बोलना। ऑलराइट स्टूडेंट्स, ठीक है। तो मैं अब आपको, आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करेंगे। ऑलराइट, चलिए एक बार मुझे देखना, सिर्फ 30 सेकंड का इंट्रोडक्शन आपको इस तरीके से देना है और फिर मैं आपको इंट्रोडक्शन लिखाऊंगा भी, और उस इंट्रोडक्शन के अंदर जो वर्ड्स मैं आपको दे रहा हूं, I hope कि आप उसी वर्ड्स को यूज करें ताकि वो लोग इंप्रेस हो जाएं। जैसे कि मेरी बात सुनना, आप कभी भी बोलते हो कि फेमस वर्ड, क्या वर्ड बोलते हैं आप? फेमस। अरे फेमस वर्ड वहां पे दुनिया बोलेगी, लेकिन जो मेरे स्टूडेंट होंगे वो फेमस वर्ड नहीं बोलेंगे, वो बोलेंगे प्रोमिनेंट। क्या बोलेंगे? प्रोमिनेंट। जैसे कि मैंने कोई भी एग्जाम्पल लिखा दिया कि why do wanna I, why do I wanna get selected in Indian Air Force? सबसे पहले आप ये वर्ड मत बोलो why do I want to join Indian Air Force, वो हर बच्चा बोलेगा ज्वाइन करना है इंडियन एयरफोर्स, नहीं, आपको बोलना है the reason I do want to get selected in Indian Air Force because I personally do believe that Air Force is one of the most prominent forces in our country and the blue uniform of Air Force affectionates me. ये रीजन आप जरूर दे सकते हैं। अभी मैं आपको पूरा इंट्रोडक्शन यहाँ पे लिखूंगा और आप लोग उसको लिख दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले बात क्या है बच्चों, यूज इंपॉर्टेंट वोकेबुलरी, अच्छी वोकेबुलरी यूज करना, ठीक है। सारी क्लासेस, अब मैं हल्का सा आपको बताता हूं कि कैसे हमारी क्लासेस आगे प्रोसीड होंगे। मैं आपको इंपॉर्टेंट वोकैब्स दूंगा बोलने के लिए, स्पोकन इंग्लिश के लिए, ठीक है। हालांकि वहां पे मुझे सब पता है कि आपको इतना नहीं बोलने दिया जाएगा, आपको बहुत कम टाइम मिलेगा, 30 सेकेंड्स इंट्रोडक्शन के लिए मिलेंगे और जो वो ग्रुप डिस्कशन होगा उसमें मैक्सिमम आपको 2 टू 3 मिनट्स ही मिलेंगे बोलने के लिए। जो 2-3 मिनट में भी अगर आप सिर्फ ये बोले कि my name is Vipin Chauhan, मतलब एग्जांपल बोल रहा हूं मैं, my name is Vipin Chauhan and my father is a farmer and my mother is a house maker, बच्चों ये तो सब बोलेंगे, फिर आप कैसे यूनिक लगोगे उन सबके सामने। तो what do you have to speak, तो just Keep watching this video and I tell you everything. क्या क्या आपको बोलना है, कैसे आपको बोलना है। ऑलराइट स्टूडेंट्स, तो क्या होता है कि अगर आप इंपॉर्टेंट वर्ड्स यूज करेंगे, जैसे कि मैंने आपसे बोला कि इंपॉर्टेंट, क्या वर्ड बोला? इंपॉर्टेंट। अगर आप इस इंपॉर्टेंट वर्ड की जगह इनडिस्पेंसेबल वर्ड बोल दें तो क्या प्रॉब्लम है आपको? आप बोल सकते हैं ना कि this is one of the most indispensable thing, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंडिस्पेंसेबल चीज़ें हैं। आपको फेमस की जगह कौन सा वर्ड बोलना है? प्रोमिनेंट बोलना है। आपको मैंने एक वर्ड बताया कि the blue uniform of Indian Air Force affectionates me. अब आप इसको अगर एक सिंपल बोलेंगे कि I like the blue uniform of Indian Air Force, that is the reason I want to join Air Force, तो बड़ा सिंपल इंग्लिश लगा। बोलो यस और नो। तो बच्चों जो भी Introduction मैं आपको दे रहा हूं, अभी लिखा रहा हूं, इसी Introduction को आपको बोलना है और उसी वे में जैसे मैं बोल रहा हूं। बच्चों एक बात क्या है कि अगर आप किसी तरीके किसी को कॉपी करते हैं तो आपको उसका इन्फ्लुएंस होना ज़रूरी है। तो आप मुझे देख सकते हैं, ठीक है, मेरे को मुझसे इन्फ्लुएंस हो सकते हैं कि सर कैसे बोल रहे हैं, हमें भी उसी तरीके से Introduction में बोलना है। तो how would you speak, आपको जैसे मैंने हल्का सा Introduction लिखा, थर्टी सेकेंड का Introduction होगा, आप स्टार्ट करेंगे हेलो एवरीवन से, ठीक है, जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ही आप बोलते रहना, हेलो एवरीवन, ठीक है, I am. आप I am ना बोल के आप इसको बोलेंगे आम। होता क्या है जब हम इंग्लिश को कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्शन समझते हैं, छोटा करके बोलते हैं, तो ऐसा लगता है कि हम बड़े फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहे हैं। आप इसको I am ना बोल के आप इसको बोलेंगे आम। क्या बोलेंगे? आम। हेलो एवरीवन आम। उसके बाद आप अपना नाम, मैं यहाँ पे अपना नाम लिख देता हूँ, आप अपना नाम बोलना, hello everyone I am Vipin Chauhan, ठीक है। एक थर्टी सेकेंड का Introduction मैं आपको पहले दिखा देता हूं, उसके बाद एक एक टॉपिक हम करेंगे। Hello everyone I am Vipin Chauhan, I've done, ठीक है। अब इसको बच्चों I have ना बोल के, क्योंकि आपको वहां पे इंप्रेसिव लगना है, फ्लुएंट लगना है, तो आप क्या बोलेंगे? I've, I've done my twelfth, I've done my twelfth from this school, और अपने जगह का, सिटी का नाम, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया दिल्ली, ठीक है, आप ऐसे लिख देंगे। Hello everyone, I am Vipin Chauhan, I have done my school, I have done my twelfth from that school, जो भी स्कूल होगा उसका नाम लिख देना, उसके बाद सिटी, ठीक है, इसको शॉर्ट रखना। ऑल राइट, पहली लाइन आपको क्या बोलनी है, ये बोलना है। ऑल राइट, उसके बाद right now, right now I am, right now I am pursuing my graduation. इसको आप अगर थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हैं, यानी जो भी आप कर रहे हैं। Right now I am pursuing my graduation from this college, ठीक है, और फिर सिटी का नाम दिल्ली।
Okay, important बात क्या है यहाँ पे कि ये तो बात आपको बतानी ही है इंट्रोडक्शन में, you have to tell a bit about yourself, थोड़ा सा तो आपको अपने बारे में बताना ही होगा। ओके, उसके बाद मैं ये नहीं चाहता कि आप लोग बोले कि my father is a farmer, my mother is a house maker या जो भी। बच्चों ये हर कोई बोलेगा, आपको थोड़ा डिफरेंट होना पड़ेगा। क्या पता वहाँ पे वो लेस नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को इस बार क्या पता रिक्रूट करें, ठीक है, हमें तो पता नहीं है how much vacancies are there, कितनी वैकेंसीज हैं। तो आपको क्या करना है, ये तो लाइन आपको बोलनी ही बोलनी है, ऑल राइट। उसके बाद कुछ इंप्रेसिव वर्ड्स आपको बोलने हैं। आपको यहाँ पे बोलना है the reason and the reason and the reason I want to get selected and the reason I want to get selected in IAF यानी Indian Air Force because IAF since, since का मतलब because, because word को अब हटा दो एंड इंस्टेड ऑफ because आप सिंस वर्ड को कैच कर लो, सिंस वर्ड को ग्रैब कर लो। Because हर कोई बच्चा वहां पे बोलेगा, आप because मत बोलना। What do you have to speak, say since. Since का मतलब भी क्योंकि होता है। And the reason I want to get selected in Air Force since Indian Air Force is one of the most prominent, one of the most prominent, prominent का मतलब होता है बच्चों famous, reputed, one of the most prominent forces in our country, one of the main most prominent forces in our country, and I want to serve my country, and I want to serve my country with glory and pride. ठीक है, ज़्यादा हार्ड नहीं बट बेसिक, बट कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो रिक्रूटर को बड़े इंप्रेस करेंगे। डेफिनेटली बिलीव मी, ये वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, प्रोमिनेंट। ठीक है, ओके। फिर उसके बाद क्या बोलना है, and also the blue uniform, and also the blue uniform of Indian Air Force affectionates me. Affectionates एक और इंपॉर्टेंट वोकैब हमने यूज किया है अपने इंट्रोडक्शन में ताकि हम इससे इंप्रेसिव लग सकें। आप मुझे एक बात बताइए, एक बंदा जो नॉर्मल इंग्लिश बोलता है कि I love blue uniform of Indian Air Force, I like blue uniform of Indian Air Force, would that be much impressive? और अगर आपने बोला कि I the blue uniform of Indian Air Force affectionates me, आप बताइए who would get selected there. अगर आप ये वर्ड बोलेंगे प्रोमिनेंट या अफेक्शनेट, या आप बोलेंगे लाइक या फेमस, ऑब्वियस सी बात है ना बच्चों, क्योंकि ग्रुप डिस्कशन क्या होता है, ग्रुप डिस्कशन में वो बंदे सेलेक्ट होते हैं जो इंप्रेस करते हैं रिक्रूटर ऑफिसर्स को। और आपको कैसे इंप्रेस करना है रिक्रूटर को? By speaking vocabulary, important vocabulary. Simple words तो सब बोलेंगे, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग सिंपल वर्ड्स अब यूज ना करें, ठीक है। तो ये हमारा Introduction होगा। Introduction अगर थर्टी सेकेंड्स का होता है तो ये बोलेंगे आप, ठीक है, ओके। अच्छा, अगर आपको लगता है कि ये छोटा है और टाइम हम बोल सकते हैं थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स, तो आप अपने बारे में और क्या बता सकते हैं, एक आप अपने बारे में बताना, and the rest about me, ये लाइन फिर ऐड कर देना, and the rest about me, and the rest about me is I am a very, I am a very, या सॉरी आप ऐसे लिख सकते हैं, I am a very, okay चलो ये लिख देते हैं, I am a very ambivert person, ambivert person, ठीक है। अब ये ambivert word again impressive word हुआ हमारे पास, ठीक है। ये जानबूझ के मैं चाहता हूं कि आप अच्छे वोकैब्स यूज करें Introduction के अंदर। तो जो Introduction मैं आपको दे रहा हूं बच्चों से प्रिपेयर करो, इसे घर पे बोलो। मैं आपको व्हाट्सअप ग्रुप बताऊंगा, मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप बताऊंगा, और जो भी स्टूडेंट इसकी तैयारी कर रहा है ग्रुप डिस्कशन एयरफोर्स की या नेवी की, आपको मैं ये बात बता देता हूँ कि जब भी आप ये चीज़ें समझेंगे, पढ़ेंगे, बोलेंगे, तो इनको फिल्म बना लो। फिल्म का मतलब क्या होता है, इन्हें रिकॉर्ड कर लो, film yourself in your phone, अपने फ़ोन में इन्हें रिकॉर्ड करो और उस ग्रुप में भेजो ताकि मैं आपको एनालाइज करूं। Believe me, one on one एक एक बच्चों को मैं एनालाइज करूंगा कि कौन ज़्यादा अच्छा बोल रहा है। क्लियर है? तो आप ये लाइन भी ऐड कर सकते हैं। ओके, अब एम्बीवर्ट का मतलब क्या होता है ये तो पता होना चाहिए ना। एम्बीवर्ट का मतलब वो होता है बच्चों जो बंदा एक्सट्रोवर्ट भी होता है, क्या होता है, एक्सट्रोवर्ट भी होता है और इंट्रोवर्ट भी होता है। अच्छा, अब एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट का मतलब सुन लेना। एक्सट्रोवर्ट का मतलब होता है कि जो बंदा बहुत बोलता है। एक्सट्रोवर्ट का मतलब होता है आउटस्पोकन, ब्लंट, ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड। किसी का नेचर होता है कि वो बहुत बोलता है तो उसको हम बोलते हैं is a very extrovert person. एक बंदा होता है जो बहुत कम बोलता है, उसको बोलते हैं हम इंट्रोवर्ट पर्सन, यानी कि उसको बोलते हैं हम reticent, reserved, shy, timid, bashful, ठीक है बात, ओके। लेकिन मैं आपको जानबूझ के, देखो एक्सट्रोवर्ट भी कोई ना कोई बोल देगा, इंट्रोवर्ट भी कोई ना कोई बोल देगा, मैं बोलना चाहता हूं आप बोलेंगे एम्बीवर्ट पर्सन। इसका मतलब क्या है? एम्बीवर्ट का मतलब होता है कि जो कभी तो एक्सट्रोवर्ट होता है और कभी कैसा होता है, इंट्रोवर्ट। मतलब थोड़ा टाइम लगता है खुलने में, लेकिन जब एक बार खुल जाता है तो वो बहुत बोलता है। तो मैं ये Introduction चाहता हूं कि आप लोग बोले, और किस तरीके से बोलेंगे मुझे देखना, मैं आपको बताऊंगा और उसी तरीके से आपको Introduction वहां पे बोलना है। समझ में आ रही है बात आपको? ऑल राइट, आपको मैं बता देता हूं अपने बारे में। मैं काफ़ी डिफेंस के बैचेस लेता हूं।
बहुत सारे अभी भी मेरे पास ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, 100 टू 200 स्टूडेंट्स को मैं अभी भी ग्रुप डिस्कशन की क्लासेस दे रहा हूं, जिनके 11 जनवरी से एग्जाम होंगे, यानी कि किसी के ट्वेल्थ को, ट्वेंटी फर्स्ट को है, किसी के ट्वेंटी सेकेंड को है। तो उन बच्चों को मैं पढ़ा रहा हूँ। एंड बिलीव मी बच्चों, मेरे स्टूडेंट से अगर आपको कॉम्पीट करना है तो आप भी मेरी क्लास लीजिए और आप भी इन चीज़ों को समझिए, इन चीज़ों को देखिए, ठीक है। आपको कॉम्पीट में बिल्कुल मिलेंगे। और कैसे आपको बोलना है अब मेरी तरफ देखना। ये इंट्रोडक्शन है बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको आप नोट कर लेना और इसी तरह आप बोलना, ठीक है। होमवर्क मैं आपको जरूर दूंगा, कैसे आपको बोलना है, that you have to film yourself. आपको एक वीडियो बनानी होगी थर्टी सेकेंड्स की या वन मिनट की, where you just going to introduce yourself. Alright, okay student. So सबसे पहले जब आपको इंट्रोडक्शन बोला जाएगा कि that you have to introduce yourself, एक बात मेरी और सुन लेना। रिक्रूटर ऑफिसर वहां पे होंगे, 14 टू 15 कैंडिडेट्स आपको मिलेंगे जिसके साथ आपको ग्रुप डिस्कशन करना है और जिनके सामने आपको इंट्रोड्यूस करना है। ओके बच्चों, कोई भी कहीं पे भी आप चले जाओ, whether it is a group discussion और अ पर्सनल इंटरव्यू और अ वॉक इन इंटरव्यू, कुछ भी हो, आपका first impression is last impression. पहला इंप्रेशन ही आपका लास्ट इंप्रेशन होगा, ये बात सबको पता है। देखते ही पसंद आना चाहिए वो बंदा। कैसे? अब मैं आपको बोलूंगा कि आप सिर्फ ग्रुप डिस्कशन करो, ग्रुप डिस्कशन करके प्रिपेयर करो, टॉपिक्स प्रिपेयर करो, कोरोना प्रिपेयर करो, है ना, लव मैरिज और अरेंज मैरिज प्रिपेयर करो, अरे वो भी कराऊंगा आपको मैं। फिलहाल मेरी बात सुनना कि जो इंट्रोडक्शन का पॉइंट होता है ना, उसी से ही ऑफिसर समझ जाता है यार ये बंदे में दम है, ये बंदा अच्छा वर्ड बोल रहा है, ये बंदा दुनिया से अलग बोल रहा है, ये लव नहीं बोल रहा है, लाइक नहीं बोल रहा है, ये तो अफेक्शनेट्स बोल रहा है, ये फेमस नहीं बोल रहा है, ये तो प्रोमिनेंट बोल रहा है। तो ऑब्वियस है बच्चों, इतने तो समझदार आप भी होंगे कि किसके ज़्यादा चांसेस होंगे सेलेक्ट होने के, आपके होंगे, क्योंकि आपके पास एक अच्छे वर्ड्स हैं इंग्लिश बोलने के लिए। बात समझ में आ रही है? बहुत ऐसे वर्ड्स बताऊंगा, ये तो सिर्फ मैंने थर्टी सेकंड्स के इंट्रोडक्शन के लिए बात बताई है। कैसे आपको इंट्रोड्यूस करना है, इंट्रोड्यूस ही इतना धांसू कर दो, इंट्रोड्यूस ही इतना फाड़ कर दो कि आप बिल्कुल सेलेक्ट हो जाए। जीडी में भी अगर आपको कोई ऐसा टॉपिक मिल जाए जिसके बारे में you do not have much content, आपको ज़्यादा नहीं पता है, तो भी आप इंट्रोडक्शन की वजह से सेलेक्ट हो जाए। हालांकि जीडी भी ऐसा नहीं छोड़ूंगा, कोई ऐसा करंट अफेयर नहीं बचेगा, कोई ऐसा करंट इशू नहीं बचेगा जिसको मैं आपको नहीं कराऊंगा। तो स्टूडेंट आइए मेरे साथ CASS Classes के अंदर, मैं विपिन चौहान आपको एक एक तरीका कैसे आपको बोलना है, क्या आपको बोलना है, what to speak and how to speak, दोनों हम Airforce group discussion classes के अंदर करेंगे। Are you getting my point? Say yes sir, yes sir. Okay, कैसे आपको इंट्रोड्यूस करना है? सबसे पहले अगर वो आपको बोलते हैं that you have to stand up and introduce yourself, खड़े होके आपको इंट्रोड्यूस करना है, आपकी हैंड मूवमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास हैंड मूवमेंट्स है तो आपके पास बहुत सारा इंप्रेशन आप निकाल सकते हैं, इंप्रेशन छोड़ सकते हैं ऑफिसर के ऊपर। कैसे बच्चों?
आप खड़े हुए देखिए, ठीक है, हो सकता है आप लोग ऐसे बिल्कुल मत करना कि that you put your pocket, put your hands in your pockets, नहीं, ठीक है, that you put your hands on your waist, नहीं, बिल्कुल नहीं, ना वेस्ट पे हैंड होगा ना पॉकेट में हैंड होगा। और कई स्टूडेंट्स मैं ऑफलाइन क्लासेस में कहता हूँ वो इतने नर्वस होते हैं कि कोई बटन को ऐसे कर रहा होता है, कोई पता नहीं अपनी शर्ट को टक इन कर रहा होता है ऐसे, ठीक है, बेल्ट पे हाथ रख के ऐसे बोला होता है। So you can not see me, अभी अभी तो आप देख नहीं पा रहे हो, लेकिन जब मैं आपको बताऊंगा तो एक मिनट समझना कैसे करना है, ठीक है। Okay, now your hands should be tied like this, ज़्यादा नहीं, ऐसे भी मत कर लेना, your hands should be very tied like this, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप अपने वेस्ट के पास रखेंगे, ठीक है, थोड़ा सा नीचे, ओके। फिर आपको क्या करना है, you have to look good there, आपको वहाँ पे अच्छा लगना है, and you have to speak well also, अच्छा बोलना भी है। कैसे बोलेंगे आप? Hello everyone, I am Vipin Chauhan. I've done my class 12 from MPS school and right now I'm pursuing my graduation from that university. I've always been quite ambitious, ठीक है, ये आपने एक ऐड कर दिया लाइन इसमें, I've always been quite ambitious। चलो अगर इसमें भी नहीं बोलना है आपको तो आपको एक ये लाइन तो जरूर बोलनी है कि ये ऑफिसर या फिर खुद ही पूछ लेगा, why do you want to get selected in Indian Air Force, आप क्यों इंडियन एयरफोर्स में सेलेक्ट होना चाहते हैं, ये लाइन आपको जरूर बोलनी है। ऑलराइट, ठीक है। Hello everyone, I'm Vipin Chauhan. I've done my class 12 from that school and right now I'm pursuing my graduation from that university. Okay, and the reason I do wanna get selected in Indian Air Force because the blue uniform of Indian Air Force affectionates me. And I also do believe that Air Force is one of the most prominent forces in our country and I want to serve my country with glory and pride. बस इतना बहुत है आपके लिए। अगर आपको अभी भी लगता है, कैसे पता चलेगा, जब आप इसको फिल्म करेंगे, आप इसकी वीडियो बनाएंगे तो आपको पता चलेगा सर ये तो 20 सेकेंड्स का है, 25 सेकेंड्स का है। मतलब अगर जिस बच्चे की फ्लुएंसी ज़्यादा होगी तो वो 25 सेकंड में इसको बोल देगा। तो मैं कहता हूँ आप एक लाइन और ऐड कर दीजिए एंड रेस्ट अबाउट मी, और बाकी मेरे बारे में I am a very ambivert person, that is extrovert as well as introvert. बस इतना बोल देना आप लोग, समझ में आ रहा है? मैं चाहता हूं इन वर्ड्स का आप यूज करें। दोबारा से Introduction कैसे दिया जाता है, ठीक है, how to introduce yourself in air force group discussion, be short, be precise and be impressive. मैं चाहता हूं छोटा बोलो, प्रिसाइज बोलो, जितना भी बोलो प्रिसाइज, बिल्कुल परफेक्ट बोलो एंड इंप्रेसिव बोलना है। समझ में आ रही है बात? अगेन कैसे, hello student, sorry hello student नहीं बोलना वहाँ पे, वहाँ पे आपको क्या बोलना है, हेलो एवरीवन। ओके, जब भी आप मीटिंग सेलिब्रेशन करेंगे तो गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग मत बोलना, क्योंकि वहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाते हैं। मान लो दोपहर को नंबर ही आएगा आपका, ऑब्वियस सी बात है 12 2 3 बजे तक नंबर आएगा, तो आप कभी गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून ना बोल के कंफ्यूज ना हो, इसलिए आप क्या बोलेंगे, Hello everyone, I'm Vipin Chauhan. I've done my class 12 from that school and right now I'm pursuing my graduation from that university.
And the reason I do wanna get selected in Indian Air Force because the blue uniform of Indian Air Force affectionates me. And I also do believe that Air Force is one of the most prominent institutes, one of the most prominent forces that in our country. Okay, तो ये लाइन आपको वहाँ पे बोलनी है, इसी तरीके से आपको बोलना है। You have to be very fluent there. इसको आप याद कर सकते हैं, रटना नहीं है बच्चों। अगर आपके पास कोई और अच्छे वर्ड है, मैं नहीं कहता उन वर्ड को हटा के ये वर्ड लगाओ, मैं कहता हूँ कि आपको बस वर्ड ना थोड़े से इंप्रेसिव बोलने हैं। सिंपल इंग्लिश को थोड़ी देर रख दीजिए। Introduction, first impression is a last impression. Alright student, कोई वर्ड अगर समझ नहीं आया तो सुन लेना। प्रोमिनेंट मीन्स होता है फेमस, सिंस का मतलब होता है because. The reason I do wanna get selected, ये लाइन मैंने क्यों यूज करी, क्योंकि बच्चे यूज करेंगे the reason I want to join air force. हालांकि वो बहुत अच्छी लाइन है, बहुत सिंपल लाइन है, I want to join air force, ठीक है। अरे थोड़ा सा तो इंप्रेसिव बनो यार, I want to get selected in Indian air force बोल सकते हैं। Every student, every student can speak this, हर एक बच्चा ये बोल सकता है, हर स्टूडेंट अपने आप को एक अच्छा इंट्रोड्यूस कर सकता है। बात समझ में आ रही है? तो कैसे आपको इंट्रोड्यूस करना है यहाँ तक I hope कि समझ में आया होगा। दोबारा से अगर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। Hello everyone, I'm Vipin Chauhan. I've done my class 12 from that school and right now I'm pursuing my graduation from that university. And the reason I do wanna get selected in Indian Air Force because I do believe that Air Force is one of the most prominent forces in our country and I want to serve my country with glory and pride. And other thing, the blue uniform of Indian Air Force affectionates me. And the rest about me is I'm a very ambivert person, that is extrovert as well as introvert. I take time to open up with someone, but once I've opened up, I'm a very extrovert person. So ये है आपका इंट्रोडक्शन। टाइम कम है तो कम बोलो, टाइम ज़्यादा है तो ज़्यादा बोलो, but be prepare for everything. पता नहीं क्या सिचुएशन मिल जाए, पता नहीं you have to introduce yourself for one minute, एक मिनट तक होना हो तो, तो आप चुप हो जाएंगे। बच्चों हेजिटेशन नहीं चलेगा, ठीक है, हेजिटेशन नहीं चलेगा। H R F, hesitation removal formula आज मैं आपको दे रहा हूँ। You have to remove your hesitation, hesitation remove करना है। अगर आप सच में जीडी क्लास क्लियर करना चाहते हैं तो आइए मेरे साथ जुड़िए, मैं आपको और भी बहुत सारे तरीके दूंगा। CASS Classes चैनल है, CASS Classes चैनल को आप जाके शेयर करो, ठीक है, सब्सक्राइब करो और सीधा मुझसे जुड़ो। मैं आपको व्हाट्सअप नंबर दूंगा, उस ग्रुप में हम बात करेंगे। I want कि जितने भी ग्रुप डिस्कशन के एस्पिरेंट्स हैं, जितने भी ग्रुप डिस्कशन के कैंडिडेट्स हैं, जिनका एग्जाम 10-15 दिनों 20 दिनों के अंदर आ रहा है, वो सब आइए और उन सबको मैं अच्छे अच्छे वर्ड्स, अच्छे अच्छे सेंटेंसेस, अच्छे अच्छे फ्रेजेस दूंगा बोलने के लिए। Are you getting my point? ठीक है, बहुत सारे फ्रेजेज हैं बच्चों जिनका आप यूज कर सकते हैं। आप बोल सकते हैं रन आउट, टाइम खत्म हो रहा है तो आप वहाँ पे इसको बोलेंगे टाइम is finishing, या कोई बोलेगा कि भाई टाइम is finishing और ये वो नहीं, आप उसको बोलेंगे run out. Run out is a phrasal verb जिसका मतलब खत्म होता है। आप क्या बोलेंगे, since we are running out of time.
है ना। आप बोल सकते हैं although I do have plenty of things to say, हालांकि मेरे पास बहुत कुछ है कहने को, लेकिन <laughs> sorry, since we are running out of time, क्योंकि टाइम खत्म हो रहा है, तो I would conclude this topic, तो मैं इस टॉपिक को कंक्लूड कर रहा हूँ। ये लाइनें आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगी, ऐसा कुछ नहीं होगा जिसमें आप सीख नहीं पाओगे। बात समझ में आ रही है? एक एक चीज़ें को हम प्रैक्टिस करेंगे और मैं खुद आपसे पर्सनली बोलूँगा कि फिल्म योर सेल्फ, अपनी वीडियो बनाइए, अपनी फिल्म बनाइए thirty seconds, one minute, two minutes की, और भेज दीजिए, ठीक है। क्लासेस हमारी कंटिन्यू रहेंगी, क्लासेस के अंदर हम बहुत कुछ सीखेंगे। जैसे कि आज मैंने आपको Introduction प्रिपेयर किया है, इस Introduction के बाद मैं आपको कुछ टॉपिक बताऊंगा। करंट टॉपिक को हम पहले उठाएंगे, मुझे पता है क्या-क्या टॉपिक आने के चांसेस हैं। सुनना, pandemic, what is the word pandemic? Pandemic का मतलब पता है आपको। मैं पेंडेमिक वर्ड का रूट आपको बताऊंगा। आपको जब बोलना होगा कि पेंडेमिक के बारे में बोलो, अब पेंडेमिक के बारे में आप सबको पता है, महामारी। अरे आपको हिंदी में तो नहीं बोलना है ना वहाँ पे, है ना, आपको ये थोड़ी बताना है, आपको ट्रांसलेशन थोड़ी करनी है कि आप बोलेंगे पेंडेमिक महामारी है। What do you would say? You will say sir since the word itself says pandemic, pan is a root word which means all, pan से कोई भी वर्ड बनता है उसका मतलब ऑल होता है। तो pandemic is a disease which spread all over the world. Pandemic, pan जहां पे भी आया ऑल आएगा। Pandemic is a disease which spreads all over the world and corona is a pandemic because it spreads all over the world. ठीक है, फिर कोरोना के बारे में आप क्या बोलेंगे? फिर आप कोरोना के बारे में मैं आपको कुछ वर्ड्स बताऊंगा। सिंपल कभी नहीं बोलेंगे भाई, कभी सिंपल नहीं बोलेंगे। कोरोना is a disease, है ना, उसको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होती है, खांसी जुकाम होता है। अरे ना, ये दुनिया बोलेगी कॉमन कोल्ड होता है, आप बोलेंगे क्या? हाँ, hello everyone, let me tell you, our topic is corona. First of all, what is this word pandemic means? Pan means all and pandemic means a disease which spreads all over the world. That's why we call it a pandemic. Another thing is we call it a novel COVID-19. Can you tell me why do we call it a novel COVID-19? Because the word novel, novel means something unusual, something new. ठीक है, that's why we call it novel COVID-19. And why do we And why do we name it a corona? Because corona is a crown-like structure. Corona is a crown-like structure. That's why the scientist has given it a name corona. Corona के आप, आप क्या बोलेंगे? कॉजेज ऑफ कोरोना क्या है, सिम्टम्स ऑफ कोरोना क्या है? तो दुनिया बोलेगी सर कॉमन कोल्ड है, ठीक है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होता है, लंग्स में प्रॉब्लम होता है। But for you say the main symptom of corona is wheezing, W H E E Z I N G, wheezing. Wheezing का मतलब होता है जब आप सांस लेते हैं तो सीटी की आवाज आती है ना, the whistling sound when you breathe from the chest is called wheezing. एक एक वर्ड लिखाऊंगा आपको मैं, it's just a demo class, it's just an demonstration कि कैसे आप अपना ग्रुप डिस्कशन को आगे प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। आपको एक अच्छा दिखना है, और ये सिर्फ ग्रुप डिस्कशन की बात नहीं है बच्चों, अगर आप डिपार्टमेंटल एग्जाम भी देंगे एयरफोर्स के बाद तो ये बहुत काम आने वाली बात है। Personality development is always भी एसेंशियल है ना, हमेशा एसेंशियल रहती है। तो पर्सनैलिटी डेवलप कीजिए अपने, ठीक है, डेवलपमेंट इसको भी ढंग से बोला करिए, ठीक है। पावरमेंट वर्ड टॉपिक आता है ना, वुमेन एम्पावरमेंट, क्योंकि मैं ऑफलाइन क्लास लेता हूं तो मुझे पता है कि बच्चे क्या बोलते हैं। बच्चे बोलते हैं सर एम्पावरमेंट, अरे पावर नहीं पार, डब्लू को हटा दो, एम्पावरमेंट, क्या बोलते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट। तो बहुत क्लासेज आपको मिलेंगी, बहुत ज़्यादा क्लासेज आपको मिलेंगी 10-20 दिन के अंदर। अगर आप सपोर्ट करते हैं तो मैं आपको 20 से 30 वीडियो बना के दूंगा, उन 20-30 वीडियो को करके चले जाना हर एक टॉपिक के बारे में। अच्छा, कोरोना की बात कर रहे थे तो और कोरोना के बारे में क्या बोलेंगे आप, एक लाइन जरूर बोलना, द प्रिवेंटिव मेजर्स, स्टेप्स मत बोलना द प्रिवेंटिव स्टेप्स नहीं, आप बोलेंगे the preventive measures that we can take to protect ourself from corona are. कौन कौन से मेजर्स, कौन कौन से स्टेप्स हम ले सकते हैं कोरोना से बचने के लिए। The first word will you will going to use is cordon sanitire. क्या बोलेंगे, कॉर्डन सैनिटायर। लिखवाऊंगा आपको, C O R D N S A N I T I R E, cordon sanitire. इसका मतलब क्या होता है, आप सबने सुना होगा, पुलिस, जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा था तो कोई किसी घर में अगर कोई कोरोना इन्फेक्टेड पर्सन मिल जाता है तो उसके गली में, उसके घर के बाहर पुलिस वाले डंडे लगा के चले जाते हैं ना, बैरिकेड्स, उसको इंग्लिश में बोलते हैं कॉर्डन सैनिटायर। क्या बोलते हैं, कॉर्डन सैनिटायर। तो जैसे ही आपने उस टॉपिक में, उस ग्रुप डिस्कशन में कॉर्डन सैनिटायर बोला, वहीं पर ही आपके नाम के आगे टिक लग जाना है, क्योंकि उनको वो बंदा चाहिए, उनको Indian air force, do you know what Indian air force is? Indian air force में बच्चों बहुत अच्छी इंग्लिश आपको चाहिए। बहुत अच्छी का मतलब ये नहीं है कि आप बहुत ही अच्छी इंग्लिश बोल रहे हो, ग्रामर वगैरह की बात नहीं हो रही है, वहाँ पे बच्चों पर्सनैलिटी होनी चाहिए। और ये पर्सनैलिटी अगर आपके पास होगी तो आपको मैं बोल रहा हूँ एक्स ग्रुप वाई ग्रुप ही नहीं, आप हर ग्रुप हर एग्जाम वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। आप एफ कैट की तैयारी कर रहे हैं तो एस एस बी में आपको ये वीडियो काम आएगी। अगर आप नॉर्मल ग्रुप डिस्कशन की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको डेफिनेटली डेफिनेटली आपको क्रैक करा देगी ग्रुप डिस्कशन के बाद। बात समझ में आ रही है? अब ऐसा नहीं है कि कोरोना के मैं पाँच वर्ड रट के आया बोला, अभी भी मेरे पास कोरोना के बीस वर्ड्स हैं जो आप बोलेंगे। तीन मिनट के अंदर अंदर दुनिया हिला देनी है आपको, वो तीन मिनट आपके बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ओके, सिर्फ कोरोना नहीं है, हटाओ कोरोना को, कोरोना के भी बहुत वर्ड्स हैं, ठीक है, symptomatic, asymptomatic, corona is a zoonotic disease, a contagion disease, ये सारे वर्ड बोलेंगे। जूनोटिक का मतलब एनिमल से आई है। दुनिया बोलेंगे सर कोरोना चमगादड़ से आई है, corona come from Batman, bat वगैरह, ये सब आप बोलेंगे since corona is a zoonotic disease. Zoonotic disease क्या होता है? A disease which exist in animal but can also infect human, ठीक है। कॉन्टेजियन का मतलब जो सर फिजिकल और कम्युनिकेशन से फैल सकती है, फिजिकल टच से और कम्युनिकेशन से फैल सकती है। चलो इसके बारे में मैं आपको कराऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। कोरोना के बाद फिर मैं आपको पंद्रह मिनट का एक लेक्चर दूंगा मॉब लिंचिंग पे। आपको जैसे ही बोलना है hello everyone, our topic is mob lynching, let first of all let me tell you why do we call it a mob lynching, because mob means a What does mob means? Mob means a violent crowd and lynch means to assassinate someone. Murder मत बोलना, lynch का मतलब होता है किसी को मारना। Lynch means to assassinate someone. That is why I believe that mob lynching is a very brutal incident that our country is facing right now. तो आपको mob lynching के बारे में बहुत सारे वर्ड बताऊंगा। Mob lynching होती है काउ विजिलेंटिज्म की वजह से, यानी कि गाय के ऊपर हम ज़्यादा अवेयर रहते हैं। मॉब लिंचिंग होती है lack of fear of consequences, यानी कि कौन डर ही नहीं है किसी को, लोग मार देती है, भीड़ उसको मार देती है। तो डेली हम 15 से 20 मिनट्स आपको क्या कराएंगे, ग्रुप डिस्कशन के टॉपिक के वोकैब्स, जहां पे आपको बोलना है, बोलना भी सिखाएंगे। एक बार दोबारा से देख लीजिएगा। How will you going to introduce, because first impression is last impression. Hello everyone, I am Vipin Chauhan. I have done my class 12 from that school and right now I am pursuing my graduation from that university. And the reason I do want to get selected in Indian Air Force, because I personally believe Air Force is one of the most prominent forces in our country and I want to serve my country with glory and pride. And rest about me is I'm a very ambivert person, that is extrovert as well as introvert. And another reason if I would like to add here that why do I want to get selected in Indian Air Force is because the blue uniform of Indian Air Force affectionates me. तो बच्चों, हाँ मान सकता हूँ कि आप ऐसे नहीं बोल पाएंगे, बट इनको धीरे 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 एक बार बोलो तो सही, आके जुड़ो तो सही मेरे साथ, मैं बताऊंगा आपको कैसे बोलना है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो अगर आपको ग्रुप डिस्कशन की चाहिए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर कर दिएगा। That's all for today. Thank you, thank you very much.